अगस्ता से शुरू होने वाले आरलेंड दौरे की कमान तेज गिंदबास जस्परीत गुमरा सम्हाल सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो तीन मैचों की T20 सीरीज के लिए सीनियर खिलाडियों को एश्या कप के लिए आराम दिया जा सकता है। एश्या कप की तैयारियों का कैम्प बेंगलूरू में 24 और 25 अगस्त को लगेगा। हेट कोच राहुल द्रवड ने इस कैम्प में टीम के सभी खिलाडियों को शामिल होने को कहा है। क्योंकि One Day World Cup की तैयारी इस टूनामेंट से पुख तकी जा सकती है। ऐसे में रोहित शर्मा, विराट कोहली और रविंद्र जडेजा जैसे सीनियर खिलाडियों के साथ हार्दिक पांडिया भी कैम्प में हिसा लेंगे। इस कैम्प से बुमरा को छूट में सकती है। बुमरा पिछल कुछ समय से फुल फ्लो में बॉलिंग कर रहे हैं। आइरलेंड के खिलाफ टीम इंडिया तीन टी-टी मैच खेलेगी, जहां बुमरा को एक मैच में चार ओवर बॉलिंग करनी होगी। कम ओवर फेकने से बुमरा पर जादा दबाव नहीं होगा और वो एशया कप और वनडिय वर्ल्ड कप के लिए तयारियां कर सकेंगे। बुमरा ने भारत के लिए एक टेस्ट में इंलाइन के खिलाफ कपतानी की है। ये मुकाबला पिछले साल जुलाई में खिला गया था, जिसमें भारत को हार मिली थी। द्रविट के साथ बाकी कोच स्टाफ को भी आईरलेंड दोरे से आराम दिया गया है। ताकि वो एशया कप और वनडिय वर्ल कप की तयारियां अच्छे से कर सके।